आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, हमारे सामने एक क्वेश्चन दिया हुआ है। क्वेश्चन है main feature of business transaction is. हमसे पूछा है कि जब कोई business transaction होती है तो उनका मेन फीचर कौन कौन सा है। तो देखिए हम, हमें कुछ ऑप्शंस दिए और हमें ऑप्शंस में से फाइंड आउट करना है कि मेन फीचर कौन सा होता है business transaction का। तो देखिए सबसे पहले हम थोड़ा सा business transaction समझते हैं। देखिए business transaction क्या होती है, कोई भी लेन देन। business transaction को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, कोई भी लेन देन। लेन देन मतलब जैसे एक बिजनेस है, बिजनेस ने कोई भी सामान खरीदा, कुछ भी मतलब परचेज किया, परचेज किया, सेल किया, तो ये क्या होती है, ये business transactions होती है हमारी। तो उसका मेन फीचर बताना है, कुछ भी सामान खरीद रहे हैं, सेल कर रहे हैं, उधार पे दे रहे हैं, तो ये हमारी क्या है, business transactions होती हैं। तो हमें बताना है मेन फीचर कौन सा है। It involves an economic activity. हाँ, हमेशा क्या होना चाहिए, ये जो business transaction होती है वो इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है। जैसे मैंने एग्जांपल दिया परचेज और सेल, दोनों में ही क्या लगेंगे, पैसे लगेंगे। तो क्या है, it involves an economic activity. It result in a change in the financial position of the firm. देखिए होता क्या है, फाइनेंशियल पोजीशन कब चेंज होती है, या तो हमारे पास पैसे आते हैं, या तो हमारे पास जो मनी है वो क्या हो रही है, आ रही है बिजनेस के अंदर, या जो मनी है वो क्या हो रही है, जा रही है हमारे बिजनेस से। तो दोनों ही सिचुएशन में क्या होता है हमारे पास कि फाइनेंशियल पोजीशन चेंज होती है, और फाइनेंशियल पोजीशन में मेनली इफेक्ट जो पड़ता है वो पड़ता है एसेट्स पे एंड लाइबिलिटीज पे। फाइनेंशियल पोजीशन में एसेट्स एंड लाइबिलिटीज पे। तो हाँ, business transaction से फाइनेंशियल पोजीशन फर्म की चेंज होती है। दूसरा, तीसरा दे रखा है change must be capable of being expressed in terms of money. जो चेंज होता है उसे हम एक्सप्रेस कर सके इन टर्म्स ऑफ मनी, उसे मनी में काउंट कर सके। हाँ, ये पॉइंट भी होता है। तो तीनों पॉइंट ही होते हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है, रिजल्ट इन चेंज होता है, change must be capable of being, उनको टर्म्स में मनी में हम उसको काउंट कर सके वो कितना चेंज हुआ है किसी business transaction से। तो जो हमारा राइट आंसर निकलेगा वो होगा ऑल ऑफ द अबव। तो हम यहाँ पर लिखेंगे हमारा जो राइट आंसर निकला है, राइट आंसर है ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि एक business transaction के अंदर ये तीनों ही चीजें होती हैं, इसलिए हमारा राइट आंसर है डी। आई होप आप सभी को समझ में आया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।